20 साल पहले इस देश में एक टेकनोलोजी आई प्रेशर कुकर बनाने की टेकनोलोजी ये हमने विदेशों से लाई हमारे देश में तो प्रेशर कुकर हमने कभी बनाया नहीं कारण क्या है हमको जरूरत नहीं चीजें जो है न वो जरूरत के हिसाफ से बनती है वो एक कहावत आपने सुनिये, आवशकता, आविशकार की जन्नी होती है, जो जरूरते होती हैं, आवशकता होती हैं, तो आविशकार होता है, हमको हमारे देश में कभी जरूरत नहीं लगी, इसलिए हमने प्रेशर कुकर नहीं बनाया, लेकिन विदेशों से हमने वो टेक्नॉलजी ले अब हम pressure cooker में खाना बनाते हैं अब pressure cooker में जो खाना बनाते हैं आपको मालूम है वो aluminium का है और दुनिया में aluminium सबसे खराब धातू है खाना बनाने के लिए और खाना खाने के लिए सारे वैज्यानिकों की शोध इस बात पर केंद्रित है कि Aluminium के पात्र में खाना बनाकर अगर आप खा रहे हैं तो आप धीमा जहर खा रहे हैं और ये जहर एक दिन जान लेवा होगा मैंने इस पर थोड़ा अभ्यास किया तो पता चला कि Aluminium के प्रेशर कुकर में बार बार खाना बनाकर जो हम खाते हैं तो Aluminium भारी तत्व है, heavy metal है, वो शरीर में deposit होता रहता है और शरीर का जो excreta system है, जो जहर को बाहर निकालने वाला सारा तंत्र है वो Aluminium को कभी भी निकाल नहीं पाता, क्योंकि Aluminium बहुत भारी है, बहुत heavy है तो वो घमा होता रहता, और जमा होते होते फिर दमा, अस्थमा, ट्यूबर कॉलोसिस जैसी गंभिर विमारियों का कारण बनता है मैंने विद्यारती जीवन में एक चोटा सा सर्वे किया था कि भारत में जो गरीब लोग होते हैं, उनको दमा और अस्थमा क्यों होता है? कारण उसका ये पता चला कि ज़्यादातर गरीब लोग ऐलुमीनियम के बरतनों में खाना बनाते हैं और खाते हैं ये उनके दमा और अस्थमा होने का टीवी होने का सबसे बड़ा कारण और आप जानते हैं कि आधुनिक चिकितसा विग्यान में एलुमीनियम का इस्तेमाल वर्जित है आयुरवेद में भी स्वामी जी कह रहे हैं कि दवा नहीं बना सकते एलोपैथी में भी एलुमीनियम का इस्तेमाल वर्जित है लेकिन उस एलुमीनियम का करोणों टन में विदेशों से हम इंपोर्ट करके pressure cooker बना के घर घर में इस्तेमाल कर रहे हैं और खुद दमा, tuberculosis, अस्थमा के शिकार हो रहे हैं हमें खुद नहीं मालुम है कि हमारे दमा का कारण pressure cooker है हमारे दमा का कारण, हमारे cancer का कारण, गंबीर बीमारियों का कारण वो aluminium है जिससे pressure cooker बना है किड्नी फेलोने का कारण वो अलुमीनियम। मैं आपको एक पुरानी जानकारी देना चाहता हूँ तब आप इसकी भयावयता को समझ पाएंगे। जब अंग्रेजों की सरकार इस भारत में चलती थी और करांतिकारी अंग्रेजों के खिलाव धरना प्रदर्शन करते थे और उनके सत्याग्रे होते थे और अंदुलन चलते थे तो अंग्रेज सरकार करांतिकारीों को जेल में बंद करती थी और अंग्रेज सरकार का ये उद् इसके लिए कानून बनाया था हमारे देश के अमर शहीद भगत सिंग को चंदर शेकर को आश्वाक उल्ला को तांतिया टोपे को अजीम उल्ला को अमजद खान को सारे के सारे करांतिकारियों को जेलों में अंग्रेजों ने जब बंद किया तो एलुमिनियम के पात्र में उनक कर चलाया करते थे अंग्रेजों के जाने के 63 साल के बाद भी हमारे देश की जेलों में अभी भी कैदियों को अलुमिनियम के बरतनों में ही खाना मिलता है क्योंकि अंग्रेजों के समय का जेल का कानून अभी तक बदला नहीं गया है आप सोचिए कि कैदियों को जल्दी मा दालने के लिए अंग्रेज एलुमीनियम पात्र में भोजन दिया करते थे और कैदियों की मजबूरी होती थी, क्रांतिवीरों की मजबूरी होती थी उसमें भोजन खाना, लेकिन हमने तो हमारे घर में प्रेशर कुकर लाकर अपनी इक्षा से, अपने शौक से, अपने मरने क का इंतिजाम किया हुआ है ये है विदेशी टेकनॉलजी अब बहुत लोग मुझे ये कहते हैं कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी बन जाता है इसलिए हम उसका इस्तेमाल करते हैं ये खाना जल्दी बनना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है मैंने उसका अंदाजा निकाला क प्रेशर कुकर में डाल बनाएं तो बीस मिनट में बनती है और मिट्टी की हांडी में बनाएं तो जादा से जादा चालीस मिनट में बनेगी बीस मिनट का ये अंतर इससे जादा ने और दस मिनट का अंतर और पड़ेगा सब जी में लेकिन मिट्टी की हांडी की जो डाल आप खाएंगे उसका जो स्वाद होगा वो प्रेशर कोगर की डाल में जिन्दगी में कभी नहीं मिल सकता है मिट्टी की हांडी में पका हुआ दूद जो पिएंगे उसका जो स्वाद होगा वो किसी अलुमिनियम पात्र के दूद में नहीं मिलेगा मिट्टी की हांडी में जो दही बनाते है न दूद डालके उस दही का जो स्वाद होता है वो किसी भी दूसरे पात्र के दही का नहीं होता है तो स्वाद अच्छा है, क्वालिटी में बहुत अच्छा है तो मेरा आपको सिर्फ एक ही निवे कर दो जब है